आपके पास tecno camon 19 या 19 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप fingerprint lock set kaise kar सकते हैं अपने फ़ोन में। तो इसके लिए आप जाएंगे सेटिंग पे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, सिक्योरिटी पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे fingerprint के ऑप्शन पे जाना है। जो भी आपके फ़ोन का लॉक अगर आपने सेट कर रखा है तो एंटर कर देंगे, वरना लॉक सेट कर लेंगे। ऐड fingerprint पे जाएंगे और यहाँ पे साइड में आपको fingerprint देखने को मिल जाता है, ऐसे करके आप टच कर लेंगे, टच एंड होल्ड करना है, वाइब्रेशन आएगा, उसके बाद आपको छोड़ना है ये, ठीक है। फिनिश पे क्लिक कर देंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे ना जैसे fingerprint लिखा है ना, तो fingerprint को आप रीनेम भी कर सकते हैं, जैसे कि आपका कोई नाम है तो यहाँ पे आपने डाल दिया, ठीक है। डिलीट करना है तो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। ऐड fingerprint पे जाके दूसरे fingerprint ऐड कर सकते हैं और यहाँ से fingerprint देख सकते हैं कितनी fingerprint ऐड ऑन हो रखी हैं। और स्क्रीन अनलॉक के लिए हमेशा ऑन रखेंगे, इसको ऐप लॉक के लिए यूज़ कर सकते हैं, ऐप वॉल्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं। एप्लीकेशन सीन करना है किसी fingerprint से या कॉल वगैरह एक्सेप्ट करनी है तो यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग और ये सब आप यूज़ कर सकते हैं, डिसमिस कर सकते हैं fingerprint से अलार्म को। इसके बाद बैक कर लेंगे। अनलॉक विद स्क्रीन ऑफ, ये वाला ऑप्शन यूज़ करेंगे, टच साइड fingerprint सेंसर, ठीक है, वरना दबाने से खुलता है ये, वैसे टच वाला सही रहता है। इतना करने के बाद यहाँ बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे आप ऐसे fingerprint टच करेंगे तो देख सकते हैं टच करने के साथ ही खुल गया। अब यहाँ पे एक चीज़ कंडीशन और आ जाती है लोगों के सामने कि fingerprint उन्होंने लगा रखा होता है लेकिन काम नहीं करता। ये बंद है ऑप्शन और हमने बैक कर दिया, देख सकते हैं fingerprint इनरोल्ड दिखा रहा है, मतलब सेट है, लेकिन अब यहाँ पे fingerprint आप टच करेंगे तो ये काम नहीं करेगा, है ना। तो मैंने इसको दबा के तो खोल लिया और अब यहाँ पे देख सकते हैं fingerprint पे जाएंगे, एनरोल पे क्लिक करेंगे, fingerprint के ऑप्शन को ऑन कर देंगे अनलॉकिंग के लिए। अब यहाँ पे टच करेंगे तो तुरंत खुल जाएगा, है ना। तो इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे और डिलीट करना है तो डिलीट कर देंगे यहाँ से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।